हेलो फ्रेंड जैसे हो आप हमारे चैनल में आपका सागत है तो आज हम कक्री लाने जाएंगे कक्री से हम सबजी बनाएंगे तो चलिए खेत में चलते हैं कक्री लाने तो देखिए फ्रेंड आज हम दूसरी लाकि में आए हैं यहां से जो कक्री का खेत हैं वह गंगे किनारे में हैं यहां से ज्यादा दूर नहीं है तो चलिए जल्दी से चलते हैं तो देखिए सामने बहुत सरा खेते हैं तो बहाँ पे जो कक्री का खेते हैं बहाँ चलते हैं देखिए आगे तो पानी है तो पानी में से चले क्या देखिए उपर भी रास्ता है उपर से चलते हैं इस तो देखिए ये खरबुजा का खेत है और खरबुजा के खेत के उस साङड में कक्री का खेत है तो चले बहाँ चलते हैं तो देख्यों यह ख Ary da दो एखिए खंच जोपरी है यहां पे रहते हैं पहरे दरी करते हैं और हमने खेतवले अंकल से बात कर लिया है वो दूसरे खेट में काम कर रहे हैं और यह नीचे है कखरी का खेत नीचे चलते हैं कर तो देखिए फाइनलि हम खेत में पहुंच गया है तो चले कखरी तोरना स्टार्ट करते हैं जड़ान के ढहाएं प्रब्सित यह आया है तो देखे फ्रेंड हमने बहुत सरा कक्री तोड़ लिया है तो अब हम घर चलेंगे तो चलिए यहाँ पर नल भी है तो दो तिन कक्री धोके फिर खा लेते हैं फैन नलके पे तो पाली नहीं है यह तो नीकाल के छोते हैं इसका चलिए आजए आजए चलिए आजए आजए तो चलिए क्लीए तो चलिए प्यापे हि जो चलिए कर दो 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 बाहिए तो चले फ्रेंड कक्री की सबजी बनानी के लिए सबसे पहले कक्री को काट लेते हैं तो कक्री को हम गोल गोल करके काटेंगे तो चले फ्रेंड कक्री की सबजी बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम करहाई में तेल डालेंगे तेल गरम होने की बाद इसमें हम थोरी से जीरा डालेंगे इसके बाद इसमें एक चमच बारीक कटूही लहसून डालेंगे लहसून को गोल्डन होने तक फ्राई कर लेते हैं अब इसमें एक बारीक टूही पैज डालेंगे अब इसमें हम एक बारीक कटूही कच्चा टमाटा डालेंगे जिससे सबजी थोरा खटा हो जाता है काफी तेस्टी भी लगता है अब इसमें हम कटूही कटूही कट्री क्यों डालेंगे कट्री डालने के बाद इसमें हम छोटी आधा चमच हल्दी डालेंगे आधा चमच नमक डालेंगे और छोटी एक चमच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे अब इनको हम अच्छे से मिला लेते हैं अब इन कखी को हम तीन चाल में तक फ्राई कर लेते हैं हमने इनको थोड़ी दिर फ्राई कर लिया है अब इसमें हम आधा घ्लास से थोड़ा सा कम पानी डालेंगे अब इनको थोड़ी देर के ड़ख देते हैं हमारा कख्री जो है अच्छे से गल चुका है अब इसमें हम छोटी आधा चम मच भूनी हुई जीरा पाउंडर डालेंगे और थोड़ी सी सबजी मसाला डालेंगे अब इनको हम एक मिनट तक पकाके फिर उतार लेंगे अब हमारा कख्री का सुखी सब जीवन के तयार है तो कैसे लगा आपको हमारी ये वीडियो कमेंट करके रच बताइएगा और कख्री का सीजन चल रहा है तो आप भी एक बड़ कख्री का सब्स बनाके जरूर देखिएगा अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजी शेयर कीजी और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ